और बच्चा लोग कैसे हो? घर में अगर pineapple पड़ा हो उसे काटना बहुत ही मुश्किल होता है। आज बताते हैं कैसे उसे काटते हैं घर के चाकू से। Pineapple को काटना बहुत ही चैलेंज का काम है। इसकी बाहर की शेल देखकर ही डर लगता है, कौन काटेगा इसे, कहाँ से लाएंगे ऐसा चाकू। लेकिन नहीं, मैं बताती हूँ आपको, घर के नॉर्मल नाइफ से भी आप pineapple काट सकते हैं। यहाँ मैं जो आपको ट्रिक बताऊंगी ना pineapple छीलने की, इतना आसान हो जाएगा कि बार बार मन करेगा इस pineapple को काट कर खाने का। ये छोटी सी ट्रिक है, लेकिन आपको ये समझना है। यहाँ आपको कोई भी नाइफ ले सकते हैं, लेकिन होना शार्प ही चाहिए। Pineapple की हार्ड कवरिंग को कुछ नहीं करना। सबसे पहले ऊपर का पार्ट व नीचे का पार्ट इसे अलग अलग करना है। अब pineapple को लंबाई में यूं खड़ा कीजिए और इसे इस तरीके से नाइफ से लंबाई में काट लीजिए। इसी तरीके से ऐसे भी काट लीजिए, ये चार पार्ट में हो जाएगा। है ना बिल्कुल आसान सा। अब pineapple के हर पार्ट को हमें दो दो पार्ट में करना है, मतलब ये आठ पीस कर लेंगे हम। अब बारी है खास, जो pineapple का सेंटर वाला पार्ट होता है वो हमें नहीं खाना चाहिए, उसे हम कैसे अलग करें। ये तरीका है इसे अलग करने का। इस तरीके से रखिए और नाइफ से अपनी तरफ खींच लीजिए, ये अलग हो गया। इसी तरीके से सारे pineapple के हार्ड पीस को अलग कर दीजिए। अब हमें चाहिए pineapple खाने के लिए। यहाँ पर लीजिए एक फोक, उसे फंसा दीजिए pineapple के स्लाइस के ऊपर और नाइफ से इसे धीरे धीरे कट कर दीजिए। लीजिए, हो गया ना बढ़िया सा pineapple अलग। ये देखिए कितना नीट एंड क्लीन है। इसे खाना है बहुत आसान, ना हमें कोई नाइफ का झंझट, ना ही कोई मेहनत। लीजिए pineapple खाने के लिए तैयार है। अब इसको मन चाहे छोटे छोटे पीसेस में भी काट सकते हैं। आप इसके स्नैक्स बनाइए, चाट बनाइए, सैलेड बनाइए, चटनी बनाइए, एंजॉय कीजिए। अगर आपको ये मेरी ट्रिक पसंद है तो मुझे कमेंट ज़रूर करें, लाइक करें, शेयर करें, इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।